Welcome friend, Yukti IAS a way to success में आपका स्वागत है। यदि इस चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लो, साथ ही साथ लाइक और शेयर करके अपने दोस्तों के साथ Yukti IAS को साझा करें। इसके साथ ही साथ बेल आइकन को दबाएं जिससे आपको सारे नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त हो सके और जो भी संबंधित जानकारियां हैं आप दिए गए नंबर से संपर्क कर सकते हैं। और जो भी टेस्ट चलता है, पेड ग्रुप जो मेंबर है, DNA टेस्ट चलता है, करंट अफेयर्स का टेस्ट चलता है, चलो plus UPSC plus BPSC plus other state PCS जो यू जैसे UPPSC, MPPSC etcetera जो भी स्टेट पीसीएस हैं उनके सभी टेस्ट और शेड्यूल्ड क्लासेस चलती हैं। जो भी आप जिससे भी जुड़ना चाहते हैं आप दिए गए नंबर से संपर्क कर सकते हैं। साथ ही साथ विभिन्न प्लेटफॉर्म इसके वहाँ से आप जुड़कर Yukti IAS द्वारा जो प्रयास किया जा रहा है संक्षिप्त और सारगर्भित तथ्यों को आपके सामने लाना, उससे आप जुड़ सकते हैं, जिससे आप दिए गए प्रश्न जो भी सौ क्वेश्चन प्रश्न पूछे जाते हैं एग्जाम में, आप उसके अधिकतर से अधिकतर प्रश्न सॉल्व करने की स्थिति में हो। तो चलिए कल के टॉपिक को आगे बढ़ाते हैं POLITY के, जिसमें नागरिकता संबंधी एक पार्ट हो चुका है, आज दूसरा पार्ट होगा। आशा करता हूँ जो भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन है जो इस साल बनते हैं वो सारे सॉल्व होंगे और जो भी आपकी बात जानकारियाँ उसमें कुछ वृद्धि हो सके। चलिए, जिसमें कल मैंने आपको नागरिकता संबंधी जो भी तथ्य थे उसको समझ बताया था, उसके बाद इससे संबंधित जो भी प्रावधान किए गए उसे भी समझाया था। साथ ही साथ नागरिकता के संवैधानिक प्रावधान क्या है, अनुच्छेदगत प्रावधान क्या है, उसमें कुछ महत्वपूर्ण बातें थी उसे भी आपको मैं सामने रखा था। और नेक्स्ट जो थे इसमें नागरिकता अधिनियम 1955 के अंतर्गत जो जो चीज़ें थी उसको भी स्पष्ट करने का प्रयास, जिसमें पांच प्रकार के नागरिकता प्राप्त करने का जो भी प्रक्रिया है उसके आज उससे इससे आगे बढ़ते हैं। कल यहीं तक किया गया था। चलिए आज कोशिश करूंगा इस टॉपिक को पूरी तरह समाप्त करने का। चलिए, जन्म से नागरिकता बाय बर्थ से होता है। जन्म के आधार पर 26 जनवरी 1950 एवं माता पिता कोई भी भारतीय नागरिक होना चाहिए। जो भी डेट दिए गए हैं इस संदर्भित और जो रेट आपको कर दिए गए हैं टॉपिक को, उसको आप अच्छे तरीके से देखें, क्योंकि आपको बार बार ये चीज़ टॉपिक में भी रिपीट होगा, प्लस एग्जाम में जो भी क्वेश्चन आते हैं उससे कुछ चीज़ें रिलेटेड होगी। साथ ही साथ जब UPSC का कथन और करनी वाला प्रश्न होता है, जैसे ए बी सी दे देता है, उसके बाद आपको उत्तर कथन में कौन सा सही है, ए केवल ए केवल बी, उसमें आपको ये सब चीज़ें डाइवर्ट करने के लिए दे दिए जाते हैं, जिसमें डेट संबंधी बातें होंगी, तो आप इन सब चीज़ों को ध्यान से दें। चलिए अपवाद क्या है इसका देख लेते हैं। प्रथम प्रथम अपवाद इसका ये है कि यह विधि वहाँ लागू नहीं होता जहाँ जन्म के समय शिशु का माता, शिशु का पिता किसी दूसरे देश का या शत्रु देश का राजनयिक डोमिनेंट हो। अर्थात कहने का अर्थ यह है उस व्यक्ति या उस बच्चे पर लागू न हो जो जिससे भारत की शत्रुता हो या ऐसे राजनयिक जहाँ भारत द्वारा नागरिकता नहीं दी जाती है। तो चलिए दूसरा इसका क्या है अपवाद इसमें देखते हैं। शत्रुओं के अधीन भारत के किसी भाग में जन्म लेने वाला बच्चा हो। अगर कोई सा कोई भी ऐसा भारत का जो शत्रु राष्ट्र है, युद्ध काल के दौरान शत्रु राष्ट्र जिसे माना जाता है, उससे उस क्षेत्र में अगर कोई बच्चा जन्म लेता है तो भी वह भारत का नागरिक नहीं बन सकता है जब तक वो भारत उससे मैत्रीपूर्ण संबंध स्थापित नहीं कर लेता। उसके बाद विभिन्न प्रक्रियाओं द्वारा किया जा सकता है, बनाया जा सकता है, पर तब जब तक सरकार न चाहे, जब तक संसद न चाहे, किसी व्यक्ति विशेष को भारत का नागरिकता नहीं दे सकता है। वंशा वंशाधिकार द्वारा नागरिकता प्राप्त करना, तो भारत के बाहर किसी देश में छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास या उसके बाद जन्म लेने वाले व्यक्ति भारत का नागरिक हो सकता है यदि उसके माता पिता में कोई भी एक भारत का नागरिक हो। तो यहाँ पर कुछ बातें रेट से दो बातें लिखी गई हैं। भारत माता की नागरिकता के आधार पर विदेश में जन्म व्यक्ति को नागरिकता प्रदान करने का प्रावधान नागरिक संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बिरानवे में दिया गया। तो यहाँ पर आप एक चीज़ देखिएगा, महत्वपूर्ण टॉपिक यहाँ इम्पोर्टेंट है जो एग्जाम में पूछा जाता है। कब से माता के आधार पर बच्चों को भारत में नागरिकता देने का अधिकार या प्रचलन में लाया गया? तो उन्नीस सौ बिरानवे के बाद। उससे पहले केवल पिता का आधार माना, पिता को आधार माना जाता था, पिता को जन्म लेना उसके पितृवंश को, पर अब है कि मातृवंश को भी आधार माना जाने लगा। तो यहाँ इम्पोर्टेंट टॉपिक है, तो इसे आप देख लीजिएगा, एग्जाम में बहुत ही काम देगा। फिर उसके बाद नेक्स्ट है, 9 दिसंबर उन्नीस सौ दो हज़ार चार के बाद भारत के बाहर जन्मा कोई भी व्यक्ति वंश के आधार पर भारत का नागरिक नहीं हो सकता, वंश के आधार पर। तो यहाँ पर ये भी आपको इम्पोर्टेंट है, कब से वंश के आधार पर जो चीज़ें थी डेट को देता है यहाँ पर, तो 3 दिसंबर 2004। यदि उसके जन्म के एक वर्ष के भीतर भारतीय कॉन्सुलेट अर्थात जो नागरिकता देता है ने उनके जन्म का पंजीकरण न करा दिया गया हो या केंद्र सरकार के किसी सहमति से उस उक्त अवधि का पंजीकरण न हुआ हो, आधार ये माना जाता, उससे पहले नहीं दिया जा सकता। चलिए नेक्स्ट है पंजीकरण द्वारा नागरिकता। पंजीकरण द्वारा नागरिकता, ऐसा व्यक्ति जो भारत का नागरिक नहीं है वह निम्नलिखित शर्तों में से किसी एक से संबंधित होने पर पंजीकरण द्वारा नागरिक भारत का नागरिक बन सकता है। जैसे भारत में जन्म लेने वाला कोई भी व्यक्ति यदि भारत का नागरिक के रूप में पंजीकृत होना चाहता है तो उस भारत में लगातार पाँच से सात वर्ष तक रहने का प्रमाण प्रस्तुत करना होगा। पर यह संशोधन हो चुका है, जिसमें नागरिकता संशोधन उन्नीस सौ छियासी से पहले युक्त निवास करने की अवधि मात्र छः महीने थे। तो ये भी आपको पीटी में पूछ सकता है का किस अधिनियम से पूर्व भारत में रहने की जो अवधि था वो मात्र छः महीने था, ये बढ़ाया गया था बाद में, पहले बारह वर्ष था फिर घटा दिया गया। तो इस तरह नागरिकता में संशोधन होते रहे और होते रहेंगे आवश्यकता अनुसार। अब विशेष छूट भी दी जाती है, किसी भी राजनयिक को, राजनयिक के संबंध में विशेष छूट भी दी जाती है। तो ये सब बातें हैं, तो आप इन सबों को भी साथ में लेकर चलें। नेक्स्ट क्या है, भारतीय मूल के व्यक्ति जो अविभाजित भारत भारत से बाहर किसी देश या अन्य स्थान में रह रहे हों, भारतीय नागरिकों के साथ विवाह करने वाली स्त्रियां, भारतीय नागरिकों के अल्पसंख्यक बच्चे आदि इस विधि से नागरिकता प्राप्त कर सकते हैं। नेक्स्ट है देशीकरण द्वारा नागरिकता। किसी विदेशी विदेशी नागरिक द्वारा भारतीय भारत सरकार के को आवेदन करने करके या भारतीय नागरिकता प्राप्त की जा सकती है, जिसके द्वारा निम्नलिखित शर्त अनिवार्य है। वो शर्त है, ये इंपॉर्टेंट पीटी में शर्त पूछ सकता है, तो यहाँ पर भी महत्वपूर्ण बात है। वह देश, वह जिस देश का नागरिक है उसकी नागरिकता त्याग करके शपथ ले सकता है। भारत की नागरिकता प्राप्त करने के लिए जो भी संबंधित देश से वो नागरिक वासी है, वह कोई व्यक्ति, तो पहले वहाँ की नागरिकता समाप्त करना पड़ता है। जैसे अदनान सामी जो गायक है, पार्श्व गायक है, वो पहले पाकिस्तान की नागरिकता त्याग की, उसके बाद भारत की नागरिकता उनको दी गई। इसी संदर्भ में आगे देखते हैं, वह उस देश का नागरिक नहीं होना चाहिए जहां देशीकरण द्वारा भारतीय नागरिकों को नागरिकता लेने से रोका या जाता, अर्थात ये कहने का अर्थ है शत्रु देश, ठीक, तो उन देशों से उनका भी नागरिक नहीं होना चाहिए। देशीकरण के आवेदन के तत्काल पूर्व कम से कम एक वर्ष तक भारत में रहना होगा। तो यहाँ प्रश्न यहाँ से पीटी से पूछता है, नागरिकता प्राप्त करने के लिए तो चाहिए पाँच पाँच वर्ष से पाँच वर्ष से सात वर्ष, पर यहाँ पर क्या है, एक वर्ष कम से कम रहना होगा। जब देशीकरण ये अवधि तो है ही, पर साथ ही कम से कम जब लगातार आप रहना होगा, इसमें लगातार यहाँ रहना होगा, ऐसा नहीं कि पाँच साल में टर्म के साथ रह रहे हो, लगातार आपको बारह महीना यहाँ रहना होगा, बारह मंथ तक यहाँ रहना होगा, तभी जाके देशीकरण के आधार पर आपको मिलेगा। अब ऐसा भी नहीं मान सोच के चलिए कि कोई भी व्यक्ति देशीकरण के आधार पर ही केवल यहाँ पर भारत का नागरिक बन सकता है, ये अलग प्रोसेस है इसका। उसके अतिरिक्त और भी प्रोसेस जो ऊपर बताया गया उसका टर्म कंडीशन अलग होता है।
चलिए, वह पूर्ण आयु क्षमता और सदचरित वाला व्यक्ति होना चाहिए, ये भी एक कंडीशन है। साथ ही साथ संविधान में उल्लिखित भाषाओं में किसी एक भाषा का पर्याप्त ज्ञान होना चाहिए उसे। तो यहाँ पर देशीकरण में आपको एक स्पेशल रेफरेंस माँगता है, स्पेशल रिबेट भी दिया जाता है कि नहीं, आप कम से कम एक भाषा का ज्ञान होना चाहिए, जिससे आप तो भाषा जो भी 22 भाषाएँ उल्लेखित है संविधान में उसमें से कोई एक भाषा, तो यहाँ प्रश्न यहाँ पीटी से बनते हैं। साथ ही साथ राष्ट्र के प्रति सकारात्मक आस्था रखना होगा अथवा निश्चित रूप से राष्ट्र के प्रति निष्ठा की एक शपथ पत्र लेना लेना होता है। ये भी आप भूमि के अर्जन द्वारा नागरिकता, ये जो ऑक्यूपाइड सिस्टम जो होता है लैंड, उस पर आधार पर, तो ये देखते इसमें क्या बातें बोलता है। यदि कोई नया राज्य भारत से जो भी नया राज्य है भारत के राज्य क्षेत्र में सम्मिलित होता है या अथवा फिर कर लिया जाता है, इस आधार पर प्राप्त नागरिकता भूमि अर्जन द्वारा प्राप्त नागरिकता कहते हैं। जैसे आपको लक्षद्वीप, इसके संदर्भ में आप समझ सकते हैं, लक्षद्वीप लक्षद्वीप भारत का भाग नहीं था, पर अंग्रेज जब भारत छोड़ के जा रहे थे तो कुछ ऐसी परिस्थिति उत्पन्न हुई जहां भारत को यहाँ पर ये संयुक्त राष्ट्र के सहयोग से लक्षद्वीप में इसको अधिकार दिया गया और इसके भारत का भूभाग माना गया। तो इस संदर्भ में जब भी लक्षद्वीप अगर ऐसा होता है तो पूरे नागरिक वहाँ के भारत का जो भी वहाँ के नागरिक वो भारत के नागरिक माने जाएंगे। ऐसे ही भूटान में भी, भूटान भी पूर्व में भारत का भाग नहीं था, पर वो 1980 के दशक में दशक में जो था स्थितियाँ बनी, उसके बाद भारत का, भारत में इसका सॉरी भूटान का नाम है सिक्किम, सिक्किम सॉरी यहाँ सिक्किम, सिक्किम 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 कभी भी भाग नहीं था भारत का। वो जब 1980 के दशक ये प्रारंभ हुआ, 1980 का दशक, तो उसमें ऐसी कुछ परिस्थितियां बनी कि सिक्किम का नागरिक भारत का, भारत में विलय की बात करने लगा। वो जब भारत में सिक्किम का विलय हुआ तो पूरा जो भी सिक्किम के पूर्व के नागरिक सभी भारत के नागरिक माने गए। चलिए नेक्स्ट, नागरिकता की समाप्ति कैसे होती है, ये आपको प्रश्न यहाँ से बहुत बार पूछे जाते हैं और पूछे भी जाएंगे। तो जैसे अनुच्छेद 10 के तहत स्पष्ट है कि किसी नागरिक को नागरिकता का अधिकार संसद द्वारा बनाई गई विधि के अलावा किसी अन्य प्रकार से या निरस्त नहीं कर सकता, टर्मिनेट नहीं कर सकता। तो कौन बनाएगा? संसद बनाएगा। समाप्त कौन करेगा? संसद करेगा। तो यहाँ संसद को सॉवरेंट की स्थिति प्राप्त है इस संबंध में। इसमें न्यायपालिका का कोई हस्तक्षेप नहीं हो सकता या किसी कार्य, कार्य, कार्यपालिका विशेष का। यहाँ पर विधायिका हमेशा सॉल्वेंट की स्थिति में रहेगी।
चलो नेक्स्ट देखते हैं। अनुच्छेद ग्यारह संसद को नागरिकता के, के अर्जन समाप्ति और नागरिकता संबंधी अनुबंधों में पर्याप्त और पूर्ण शक्तियाँ प्राप्त है। तो संसद को यहाँ बातें मैंने पहले ही बता दिया कि संसद को पूर्ण अधिकार प्राप्त है। अब कैसे देता है? परित्याग के संबंध में देता है। भारत को कोई भी वयस्क नागरिक घोषणा करके अपना नागरिकता त्याग कर सकता है। तो उसके लिए एक प्रोसेस होता है, वो ड्यू प्रोसेस आप फॉलो करके वो त्याग कर सकता है। शर्त क्या है? इस प्रकार की घोषणा वही व्यक्ति कर सकता है जो भारत के अतिरिक्त किसी दूसरे देश का नागरिक बन चुका है। अर्थात ऐसा नहीं कि हम मान लीजिए मैं घोषणा पत्र दे दूँ और मैं कहीं का नागरिक नहीं पहले बना और घोषणा कर दूँ तो सरकार उसे एक्सेप्ट नहीं करेगी। पहले आपको किसी देश का नागरिकता का आवेदन करना होगा, वहाँ प्रोसेस अपनाना होगा, उसके बाद ही आप घोषणा कर सकते हैं या नागरिक बन चुके तभी यहाँ की नागरिकता समाप्त कर सकते हैं, परित्याग कर सकते हैं। फिर पर्यावसन करना का अर्थ है यहाँ पर भारत वर्तमान में वे नागरिक जिनके देशीकरण या रजिस्ट्रेशन के द्वारा अपनी इच्छा से भारत की नागरिकता स्वीकार की थी, लेकिन वह स्वेच्छा से किसी दूसरे देश की नागरिकता ग्रहण कर लेता है तो इसके अतिरिक्त नागरिकता समाप्त माना जाता है। तो ये चीज़ें देखिए, आप जब स्वेच्छा से जो नागरिकता प्राप्त करता है और स्वेच्छा से छोड़ता है, उसमें पर्यावसन वाला जो भी नागरिकता संबंधी अधिकार छीने जाते हैं वो विधि लागू होते हैं। फिर वंचित करना, भारत का वर्तमान ऐसा नहीं जो पंजीकरण के द्वारा नायक भारत का नागरिक बना था, वह केंद्र सरकार के आदेशों द्वारा नागरिकता को वंचित किया जा सकता है। तो यहाँ पर देख रहे हैं, आप देख रहे होंगे कि जैसे इसमें आप देख रहे होंगे परित्याग में केवल कौन व्यक्ति कर सकता है, जो यहाँ भारत का पहले नागरिकता त्याग करने से पहले दूसरे देश की नागरिकता प्राप्त कर चुका होगा। पर्या पर्यावसन माने इसमें कौन सा है, जो पंजीकरण स्वेच्छा से पंजीकरण कर लेता है और स्वेच्छा से छोड़ता है। तो कुछ की पॉइंट है उसको पकड़ के चलिए, तो जिससे एग्जाम में आएंगे तो आसानी से आप लोग उसको सॉल्व कर सकते हैं प्रश्न को। इसमें आप देख रहे हैं वैसा जो पंजीकरण के आधार पर है, तो देखिए तीनों में अलग-अलग की पॉइंट है, आप इसे देख लीजिएगा। फिर नोट देखिए यहाँ क्या है, जैसे कुछ बात है यहाँ नोट्स है, आपको मैं कल ही बताया था, जो भी नोट्स लिखे जाते हैं उसको अच्छे तरीके से देखिएगा क्योंकि एग्जाम के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट वो रहता है। भारत सरकार निम्न में से किसी आधार पर किसी व्यक्ति को भारतीय नागरिकता से वंचित कर सकती है, जैसे संविधान के प्रति निष्ठा न रखने तथा संविधान में आस्था न रखने वाले व्यक्ति। अब ऐसा नहीं कि कोई व्यक्ति भारत का नागरिक है या भारत का नागरिक बना है, वो संविधान और की विधि जो, जो विधि प्रक्रिया है और जो भी संस्थाएं हैं उसके प्रति या जो भी राष्ट्र के एकता अखंडता के विरुद्ध बातें करता हो तथा साथ ही साथ ऐसे कार्यों में लगा रहा है जिससे राष्ट्र की एकता अखंडता तथा राष्ट्र की मर्यादा खंडित होते, उसके आधार पर अगर सरकार को ऐसी लगती है तो वो उस व्यक्ति से भारत की नागरिकता छीन सकता है। यदि किसी व्यक्ति ने कपटपूर्वक अथवा गलत तरीके से भारतीय नागरिकता अर्जित की हो, कोई ऐसा विधि से वो भारत का नागरिकता प्राप्त करता है जो ड्यू प्रोसेस लॉ के तहत सही नहीं माना जाता है सरकार के द्वारा, अगर वो बाद में उसे जानकारी प्राप्त होती है तो सरकार तत्काल से उसकी नागरिकता समाप्त कर सकती है। साथ ही साथ नेक्स्ट है, देशीकरण या पंजीकरण द्वारा नागरिकता प्राप्त करें पाँच वर्ष के अंदर किसी अन्य देश द्वारा दो वर्ष की सजा नहीं दी है। अगर कोई व्यक्ति भारत का नागरिक बनता है तो उसे पाँच वर्ष के अंदर कम से कम वैसी सज़ा नहीं होनी चाहिए जिसका सज़ा काल दो वर्ष हो। अर्थात देख रहे हैं यहाँ पाँच बटे दो का थ्योरी अपनाता है भारत सरकार। अगर कोई भी नागरिकता अगर ऐसा होता है तो उसको देशीकरण द्वारा नागरिकता जो दी गई है पंजीकरण द्वारा वो छीन ली जाती है। साथ ही साथ किसी नागरिक स्त्री या पुरुष यदि दूसरे देश के स्त्री पुरुष के साथ विवाह करने पर अगर कोई ऐसा व्यक्ति विशेष कार्य करता है तो उसके भारत का नागरिकता मान लीजिए कोई व्यक्ति यहाँ से अमेरिका जाता है और अमेरिका के किसी व्यक्ति विशेष से विवाह कर लेता है तो चाहे तो वो भारत की नागरिकता त्याग कर सकता है। साथ ही साथ युद्ध के समय शत्रु की सहायता करने वाले व्यक्ति को अगर कोई ऐसा व्यक्ति पाया भी जाता है तो उसकी नागरिकता तत्काल समाप्त की जा सकती है। लगातार सात वर्षों पर भारत के बाहर निवास करने पर, अगर भारत से बाहर लगातार सात वर्ष तक है तो उसकी नागरिकता के संबंध में विचार किया जा सकता है। अगर वो बोलता है हम नागरिकता छोड़ना चाहते हैं तो वो उसका नागरिकता लिया जा सकता है। नागरिकता संबंधी विवाद है, यह बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, इसी से बहुत प्रश्न आपको बनेंगे। जैसे कैसे आप समझिए क्या है सोनिया गांधी के प्रधानमंत्री बनने की संभावना, जो तेरहवीं लोकसभा विवाद जब मैं कल आपको बताया भी था कैसे विवाद उत्पन्न हुए थे, तो इसी में भी इस विवाद को जन्म दिया कि देशीकरण अथवा पंजीकरण द्वारा नागरिकता अर्जित करने वाला कोई व्यक्ति भारत के उच्चतम संवैधानिक अथवा प्रधानमंत्री पद पर आसीन हो सकता है या नहीं। तो इस पर लोकसभा चुनाव लड़ने के प्रश्न पर क्या है बातें, कुछ बातें स्पष्ट है उसको पहले देख लें, उसके बाद मैं इसे स्पष्ट कर दूंगा। तो चलिए, लोकसभा के चुन, जो भी चुनाव लड़ने प्रश्न पर भारतीय संविधान समान नागरिक है और देशीकृत नागरिक में कोई विभेद नहीं करता। अगर चुनाव लड़ रहे हैं तो उसमें कोई विभेद नहीं करता। कोई भी व्यक्ति, कोई भी लोकसभा सदस्य संवैधानिक रूप से प्रधानमंत्री बन सकता है यदि उसे लोकसभा में आवश्यक समर्थन प्राप्त हो। फिर भारतीय संविधान, भारतीय संविधान का अनुच्छेद चौदह में विधि के समक्ष समता का अधिकार है और अनुच्छेद सोलह सरकारी नियुक्तियों में अवसर की क्षमता प्रदान करता है तथा किसी विभेद का प्रतिषेध करता है। अतः भारतीय संविधान में कोई भी उपबंध किसी देशीकृत नागरिक को प्रधानमंत्री बनने से नहीं रोकता है। अमेरिकी संविधान अपने देशीकृत नागरिकों को केवल सीनेट सदस्य अर्थात भारत का राज्यसभा के समक्ष जो है बनने का अधिकार देता है एवं अमेरिका में जन्मा व्यक्ति ही राष्ट्रपति हो सकता है, अमेरिका का राष्ट्रपति हो सकता है। तो यहाँ आप ऐसी बातें देख रहे हैं कि सोनिया गांधी के प्रकरण में ऐसा कोई प्रावधान नहीं था जिसके कारण वो भारत के प्रधानमंत्री नहीं बन सकती थी। पर यहाँ पर दो दो थ्योरी काम कर रहा था। एक तो संवैधानिक प्रावधान पर भारतीय संविधान में ऐसी कोई बात नहीं लिखी गई संवैधानिक पदों पर किस व्यक्ति की नियुक्ति होगी, केवल भारत का नागरिक ही माना जाएगा, जो रहेगा उसे कोई भी संवैधानिक पद पर बन सकता है। तो यह दो थ्योरी काम करता है। जैसे क्या थ्योरी है, पहला तो एक था कि कुछ विवाद उत्पन्न हुए थे सोनिया गांधी के संबंध में, उनकी नागरिकता के संबंध में उनकी कुछ कुछ बातें विवाद उत्पन्न हुई थी। साथ ही साथ एक और बातें थी, ऐसी अगर ऐसी भावना नहीं लिखी गई है कि संवैधानिक पद पर पर केवल भारत का जन्म लिया हुआ व्यक्ति ही उसका अधिकारी होगा, तो ऐसी नहीं लिखी जाए, पर ऐसी भावना छिपी हुई, क्योंकि बहुत से राष्ट्रों से हमने अपने संविधान के अनुच्छेदों को को मजबूत बनाने के लिए जो भी हमारे प्रोसेस है उसको मजबूत बनाने बहुत से संविधान से हम लोग बहुत सी बातों को लिया है, उससे सीखा है। वैसे कोई भी ऐसा राष्ट्र नहीं है जिसमें भा जो उस देश का जन्म जो नहीं लिया वो केवल वहाँ का राष्ट्रपति बन, वहाँ का प्रधानमंत्री बन सकता है। उसके अतिरिक्त कोई देशीकरण विधि द्वारा ऐसा कोई ऐसा एग्जाम्पल लोकतांत्रिक देश नहीं मिलता है। इसी के संदर्भ में ऐसी भावना छिपी रहती है कि संवैधानिक पदों पर नियुक्ति के लिए भारत में भी ऐसी कल्पना या भावना निहित है कि ऐसे पद पर केवल उन्हीं व्यक्तियों को बनाया जाए कि जो केवल भारत में जन्म लिया हो और वो भारत में जन्म के आधार पर नागरिकता उसको प्राप्त है, न कि रजिस्ट्रेशन द्वारा, देशीकरण द्वारा या भूमि अर्जन के द्वारा, क्योंकि ये भावना छिपी रहती है। तो इसी के आधार पर वो पीएम नहीं बनी और उसके एवज में मनमोहन सिंह जी को प्रधानमंत्री बनाया गया था। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्या है। तो आप ऐसा अगर कोई बातें आते हैं आपके सामने जिसमें संवैधानिक पदों के संबंध में कुछ बातें आती हैं तो आप इसको ध्यान रहिए, यहीं से आप सॉल्व कर सकते हैं उसको कि भावना ऐसी छिपी होती है, बहुत सी चीज़ें संविधान में नहीं लिखी जाती है पर भावनाएं उसी उससे ही अभिव्यक्त होती हैं। चलिए विदेशी, जैसे विदेशी निवासियों के लिए भारतीय नागरिकता क्या है ये देखते हैं। चलिए भारतीय डायस्पोरा के व्यापक अध्ययन तथा उसके रचनात्मक संबंध को बनाए बनाने के लिए उपायों का अनुशंसा देने के लिए भारत सरकार वर्ष 2000 में एम एल सिंघवी। तो यहाँ पर प्रश्न है आपको यहाँ पीटी से पूछेंगे जब डायस्पोरा के संबंध में कौन सी समिति का गठन हुआ था, कब हुआ था, वो क्या निर्णय दिया, तो इस संबंध में बातें पूछ सकता है। तो 2000 में हुआ था। समिति ने अपनी रिपोर्ट में कुछ देशों के निवासी निवास करने वाले मूल अधिकारी जो भी नागरिक थे, person of the Indian origin P I O को दोहरी नागरिकता प्रदान करने की सिफारिश की थी। तो नागरिकता संशोधन अधिनियम 2003 में यह प्रावधान भारत सरकार लाया गया के माध्यम से भारत सरकार ने नागरिक अधिनियम 1955 में संशोधन करते हुए 16 देशों, तो यहाँ देख रहे हैं पाकिस्तान बांग्लादेश को छोड़कर PIOS के लिए विदेशी भारतीय नागरिकों का प्रावधान किया गया। तो जो विवाद 2019 में उठे हैं, आप जब मैं इनको बताऊंगा तो वहाँ ये बात आप ध्यान रखिएगा कि 16 देशों में उस समय भी 2003 में भी भारत पाकिस्तान जो जो बांग्लादेश और भारत का संबंध प्लस भारत और पाकिस्तान के संबंध को देखकर ही ये देश छोड़ा गया था। जो भी परस्पर संबंध थे उस समय, जो भी विवाद थे, कुछ हालिया विवाद थे, तो ये आप अभी भी ध्यान में रखिए। जब मैं 19 का जब आपको चर्चा करूंगा उसमें भी बताऊंगा क्या सरकार की प्रक्रियाएं गलत है, लोगों की अनुशंसाएं क्या है, लोग क्यों विवाद उत्पन्न कर रहे हैं। जब मैं 19 का संशोधन बताऊंगा वहाँ पे इस बात को आप ध्यान रखिएगा। और आगे भी कुछ कुछ बातें आएंगी जो आपको ध्यान रखना, केवल आज यह नहीं प्रक्रिया अपनाई जा रही है सरकार डी ओ प्रोसेस लॉ के तहत कि धर्म के आधार पर किसी व्यक्ति विशेष को नागरिकता नहीं दी जा रही। यह प्रक्रिया बहुत पहले से चली आ रही है, क्योंकि हमारे, मैंने आपको पहले ही बताया, शत्रु शब्द का प्रयोग हमारे संविधान में है। शत्रु शब्द अगर ये नहीं होता तो ये सब नहीं होता। पाकिस्तान, बांग्लादेश या तो जो अफगानिस्तान चीज़ें हैं, शत्रु देश के साथ जो बातें लिखी गई है तो वो उसके आधार पर बार बार डिस्प्यूट होता और वो होता रहेगा। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्या इसमें भारत मूल के विदेशी विदेशों में रहने वाले व्यक्ति भारत सरकार द्वारा नागरिकता से अलग विशेष दर्जा प्रदान करने का प्रावधान किया गया, जैसे भारतीय पर, प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन आयोजित किया जाता है। इसे देख लेते हैं, उसके बाद नेक्स्ट क्लास जो सेशन एक और होगा क्योंकि लंबा ये है। हमारा उद्देश्य है सभी चीज़ों को सारगर्भित करना, भले समय लग जाए पर ऐसी चीज़ें आपको दोबारा इससे संबंधित जो भी चीज़ें आपको पढ़नी ना पड़े। तो चलिए देखते हैं। प्रवासी भारतीयों के लिए संबंध में एम एल सिंघवी 2000 में अध्यक्षता में उच्च कमेटी गठन किया। इस समिति 9 जनवरी को भारतीय जो भी है प्रवासी भारतीय दिवस मनाने का अनुशंसा की थी, उसी के आधार पर 9 जनवरी को मनाया जाता है। तो प्रश्न यहाँ से ही पूछा जा सकता है। भारत के विकास में विदेशी भारतीय समुदाय के योगदान को याद रखने में प्रति 9 जनवरी को यह प्रवासी दिवस मनाया जाता है। 9 जनवरी मनाए जाने के कारण एक और भी है कि इसी दिन 1915 महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से लौट के भारत आए थे। इस संबंध में अब देखिए यहाँ पर कल के सेशन में, यहाँ से कल लास्ट सेशन होगा इसका। विदेश विदेशों में बसे भारतीय मूल के लोगों की श्रेणियाँ क्या क्या, N R I, P I O और ओ सी आई। अब ये दोनों को जो चीज़ें कॉन्सेप्ट है ये समाप्त कर दी गई है, इसकी कॉन्सेप्ट कुछ बनी हुई है पर ये ज़्यादा प्रभावी अभी है, प्रश्न यहाँ से बनेंगे तो इसकी चर्चा कल के सेशन में कराऊँ किया जाएगा। और ये बहुत महत्वपूर्ण सेशन होगा क्योंकि इसी से बहुत से प्रश्न आपको इस साल पूछे जाने वाले हैं।
कि जो भी चीज़ें पूछी जाएगी, कौन अवैध है कौन अवैध नहीं है। जैसे यहाँ पर आपको संशोधन, नागरिकता संशोधन अधिनियम के संबंध में क्या चर्चा परिचर्चा है, इससे पूछी जाए अवैध प्रवासी कौन है, यहाँ से प्रश्न बन सकते हैं। वो सही कि पंजीकरण का रद्द करने की परिस्थिति यहाँ बन सकती है। फिर उसके बाद विरोध, ये सब चीज़ें जो है यहाँ पर कल देखेंगे। तो जो भी सेशन संबंधित की आज के सेशन संबंधित जो भी आपको क्यूरी है वो दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। साथ ही साथ हमारे सभी ऑनलाइन ऑफलाइन क्लासेज अवेलेबल है, नोट अवेलेबल है फॉर ऑल जो भी एग्जाम्स है आपको, तो आप जो दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। और साथ ही साथ जो भी टेस्ट सीरीज चल रही है उसे ज्वाइन ज्वाइन कीजिए, क्योंकि जो भी एग्ज़ाम लॉकडाउन के बाद सभी प्रारंभ हो गए, तो अभी आपको बहुत अच्छा गोल्डन अपॉर्चुनिटी मिला हुआ है कि आप इस समय का सदुपयोग कीजिए। और चलिए फिर कल नेक्स्ट मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।